Shoonya में शेयर्स को सेल कैसे किया जाता है। हाय एवरीवन, आज का ये वीडियो उन सभी के लिए जो कि शून्य के अंदर कुछ होल्डिंग कर रखे हैं, उनको शेयर्स को सेल करना है, वो नहीं जानते कैसे सेल किया जाता है, तो ये वीडियो पूरा देखिए। देखिए हमारे पास में अभी तीस क्वांटिटी है इस शेयर की और हम इसको सेल करने वाले हैं। अभी ये पोजीशन में है, लेकिन हम स्क्वायर ऑफ करेंगे तो यहाँ से स्क्वायर ऑफ डायरेक्टली नहीं कर पाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और स्क्वायर ऑफ करने की ट्राई करता हूँ, लेकिन हम यहाँ पे स्क्वायर ऑफ नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, जैसे कि सेल पे क्लिक करूँगा, ये ऑर्डर हमारा रिजेक्ट हो चुका है, यानी हम स्क्वायर ऑफ यहाँ से नहीं कर सकते। तो स्क्वायर ऑफ करने के लिए हमें क्या करना रहेगा वो ध्यान से देखिए। स्क्वायर ऑफ करने के लिए हमें सिंपली एक चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ पे सबसे पहले टी पिन जनरेट करना है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे ई डिस्क क्वांटिटी के ऊपर क्लिक कीजिए, यहाँ पे ऑल क्वांटिटी को सेलेक्ट कर लीजिए। जो भी आपकी क्वांटिटी है देख सकते हो, तीस की तीस क्वांटिटी यहाँ पे सेलेक्ट हो चुकी है। जनरेट ई डिस्क के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो टी पिन है वो टी पिन एंटर कर देना है। अगर आपका टी पिन यहाँ पे नहीं आया हुआ है तो आप सिंपली क्लिक here के ऊपर क्लिक करके टी पिन को जनरेट कर लीजिए। जैसे कि हमारा टी पिन है तो हम यहाँ पे एंटर कर देते हैं और यहाँ पे एंटर करके वेरीफाई करते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पे सिंपली अपने टी पिन को एंटर कर रहे हैं। चलो हमने यहाँ पे टी पिन को एंटर किया। जैसे टी पिन को आप भी एंटर करोगे, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को आपको क्या करना है, कॉपी कर लेना है। कॉपी करके यहाँ पे आपको सिंपली पुट करके वेरीफाई कर लेना है। वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। वेरीफाई करते ही आपका यहाँ पे जो क्वांटिटी है सेल करने के लिए तैयार है। तो अब आप यहाँ से अपनी क्वांटिटी को सेल कर सकते हो। जैसे कि मैं स्क्वायर ऑफ के ऊपर क्लिक करूँगा, यहाँ पे हम मार्केट प्राइस के ऊपर इसको बेचने वाले हैं। तो मार्केट प्राइस के ऊपर हम इसको बेचने वाले हैं, तो उसके लिए हमने यहाँ पे मार्केट प्राइस सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे मैं सेल के ऊपर क्लिक करता हूँ। सेल के ऊपर जैसे मैंने क्लिक किया तो हमारी क्वांटिटी यहाँ पे ऑर्डर प्लेस हो चुका है और कंप्लीट भी हो चुका है। देख सकते हो हमारी क्वांटिटी यहाँ पे सेल हो चुकी है, जो कि तीस की तीस क्वांटिटी है। और इस तरह से आप शून्य के अंदर अपने शेयर्स को सेल कर सकते हो। यहाँ पे पोर्टफोलियो के अंदर जाएंगे तो हमें देख सकते हो फोर हंड्रेड सिक्स रुपीज़ का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। तो इस तरह से हमें यहाँ पे क्वांटिटी सेल करने का मौका मिलता है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में।